हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लेकिन इस तरह से पीटो मत पुरा मामला बार मेर के बायतू इलाके का है बायतू पुलिस ने फिलाल मामला दर्सकर जाज शुरू कर दी है प्रारंबिक जाज में ये सामने आया है कि नाबालिक ने 6 साल की बच्चे के साथ छेड़ चार की थी जिसका अंजाम ये हुआ कि उसके बाद उसके परिवार वाले आये उसे ले गए पंके से लटकाया और साथ ही बुरी तरह से उसके साथ मार पीट की भीम्रा गाउं के रेने वाले परिजनों ने पुलिस को रिपोर्ट दी है उसमें कहा गया है कि 9 माई को शाम 6 बजे घर के बाहर खेल रहे नाबालिक का पडोसी आया और उसे किड्नैप करके ले गया घर में ले जाकर पंके से लटका कर बुरी तरह पीटा पडोसी, उसकी पत्नी और बेहन ने गरदन और पीट पर गरम चिम्टों से दागा और उसके साथ अशलील हरकते भी की नाबालिक के पूरे शरी पर चोट के निशान है उसके घरवालों ने पुलिस में रिपोर्ट दी है कि उसके साथ अशलील हरकते भी हुई है नाबालिक का कहना है कि पड़ोसी जबरदस्ती उसे घर से उठा कर ले गए लाठी और वायर से पीटा जगा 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 लोहे के चीम्टों से दागा प्राइवेट पार्ट में पेट्रोल भी छिड़का करीब देट घंटे तक पीटने के बाद उसे घर के बाहर फेंक गए हॉस्पिटल में भरती नाबालिक ने अपने साथ हुई ज्याक्ती बया की शरीर पर जगा जगा लोहे के चीम्टों के दाग उसके साथ हुई बहरमी से मार पीट को उजागर कर रहे हैं कि पड़ोसी जबर्दस्ति उसे घर से उठा कर ले गएמש कमडे मेरे ले जाकर उसे पंके से लटकाया एस्पि दीपक भार्गव के मताबिक नाबालिक बच्चा और पी परिवार के घर पर काम करने जाता है उस परिवार ने आरोप लगाया कि नाबालिक लड़के ने बच्चे के साथ छेड़ चाड़ की है हाला कि इस पक्ष्म ने इस बाबत कोई रिपोर्ट नहीं दी है उदर बच्चे का मेडिकल करवा दिया गया है जिस लड़की से छेड़ चाड़ हुई है उसके पिता को पुलिस ने हिरासत में लिया है उनसे भी पूछता जारी है घर पर काम करने के लिए रखा नाबालिक नाबालिक की माने बताया कि बीते दो माँ से नाबालिक पडोसी के घर पर छोटा मोटा काम करने जाता था पीते दो दिनों से वो नहीं जा रहा था गुरवार शाम को नाबालिक को कुछ काम का कहकर अफरन करके ले गए और बहरे मी से उसके साथ मार पीत की बेहोशी के हालत में घर के बाहर फेक कर चले गए परिवार ने शुकरवार को दिन में मामला दर्स करवाया जाग रुक टिवी के लिए बार मेर से ठाकरा राम में घवाल की रिपोर्ट